आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी सोया चिल्ली की रेसिपी। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो पानी गर्म होने के लिए मैंने रख दिया था। जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें सोयाबीन ऐड करेंगे डेढ़ कप। अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसे एक से दो मिनट तक बॉईल कर लेंगे। आप इसमें नमक भी ऐड कर दें। तो सोयाबीन अच्छे से बॉईल हो गए हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे छान लेंगे। अब इसे ठंडा होने देंगे। अब पानी को निचोड़ के निकाल देंगे। तो सोयाबीन से मैंने पानी निकाल दिया है। अब इसमें नमक ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, वन टेबलस्पून इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। अब इसमें दो टेबलस्पून ऐड करेंगे कॉर्नफ्लोर और दो टेबलस्पून इसमें चावल का आटा ऐड करेंगे। चावल के आटे की जगह आप मैदा भी ऐड कर सकते हैं, पर चावल का आटा डालने से ना ये अच्छे क्रिस्पी बनते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें सोया सॉस ऐड करेंगे वन टेबलस्पून और चिली सॉस ऐड करेंगे वन टेबलस्पून। अच्छे से मिक्स कर लें। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब पैन चढ़ाएँगे, दो टेबलस्पून तेल ऐड करेंगे। मैं इसे सेलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें सोयाबीन ऐड कर देंगे। अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। तो इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लें। तो सोयाबीन अच्छे से फ्राई हो गए हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब सॉस बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन टेबलस्पून टमाटो सॉस ऐड किया है। One tablespoon soya sauce add करेंगे। अब चिली सॉस ऐड करेंगे दो टेबलस्पून। अच्छे से मिक्स कर लें। इसे साइड में रख देंगे। अब यहाँ पे मैंने हाफ टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर लिया है। थोड़ा पानी ऐड करेंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब पैन में ऐड करेंगे तेल दो टेबलस्पून। अब इसमें बारीक कटे हुए लहसुन ऐड करेंगे और अदरक ऐड करेंगे बारीक कटे हुए। इसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। अब इसमें बारीक कटे हुए प्याज ऐड करेंगे और हरी मिर्च ऐड करेंगे। थोड़ी देर के लिए इसे भून लें। तो प्याज अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें शिमला मिर्च और प्याज ऐड करेंगे। मैंने इस तरीके से कट कर लिया है, ऐड कर दें। मिक्स कर लेंगे। अब इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे। नमक ऐड कर दें। तो नमक आप इसमें बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करें क्योंकि सॉस में भी नमक होता है। काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लें।
तो सोयाबीन प्याज अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें पानी ऐड करेंगे आधा कप। सॉस ऐड कर दें जो हमने मिक्स करके रखा था। अच्छे से मिक्स कर लें इसे। अब इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड कर देंगे। तो अगर आपको ग्रेवी वाली बनानी है तो आप इसमें कॉर्नफ्लोर और पानी थोड़ा ज़्यादा डालें। मैं इसे ड्राई बना रही हूँ तो मैंने कम डाला है। अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें सोयाबीन ऐड कर देंगे और हरा प्याज ऐड कर देंगे। मिक्स करके इसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। हरी मिर्च ऐड कर दें। मिक्स कर लें तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। बहुत ही टेस्टी सोया चिल्ली बनकर रेडी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।